है यह अलू एभरी वन वेलकम टू माइ चैनल दोस्तों वेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है और जो नियू सब्सक्राइबर्स हैं उनका हर्दिक अभिनंदन है दोस्तों आज की वीडियो भी मेकप लुक है आप लोग देख सकते हैं विल्कुल और ये मेकप मैंने किया है वी एल सीसी की क्लैम ग्लो टिंटेड एस्पी अफ थर्टी पी एक ट्रिपल प्लस के साथ जेहां दोस्तों वांप बेजिक इसका कलर है इसका एक और शेड आता है तो मैंने आज इसी के साथ मेकप लुक किया है विल्कुल फांडेशन जैसा जो है कवरेज देती है ये आप देख सकते हैं और मैंने लाइट ही रखा है ताकि डे लुक इसे मैं क्रियेट कर सुकूं लाइट वेट जुल्री के साथ और मैंचिंग बैंगल्स के साथ मैंने ये लुक क्रियेट किया है आप लोग देख लीजे और मैं हैवी जुल्री के साथ भी पूजा लुक इसी मेकप के साथ आप लोगों को करके दिखा देती हूँ इसी में चोटी सी क्लिपिंग जोड दे मेक अप और लाइट चुल्ड़ी के साथ अची तरह से मेंटेन कर सकते हैं दोस्तों तो कैसा लगा ये मेक अप बताएगा जरूर दोस्तों फेस वाश कर लिया है हम मैं गुड़ वाइप्स का टोनर यूज कर रहे हूं तुलसी नीम टोनर है ये और जब ये थोड़ा सा ड्रा हो जाएगा उसके बाद में गुड़ वाइप्स का ही कुकुमबर जेल यूज कर रही हूं क्योंकि समर आ गये हैं और समर में हमें जेल बेस्ट चीजें ही इस्तमाल करनी चाहिए दोस्तों अच्छा होता है इसकिन के लिए अच्छी तरह से में पूरे फेस पर मसाज कर लू कि जो है टैनिन वन इसकिन प्रोटेक्टर वाम बेजिक टिंटेड एस्पी एफ 30 पी ट्रिपल प्लस ये क्रिम का इस्तमाल कर रही हूं एकदम वाम बेजिक इसका कलर है दोस्तों फाउंडेशन जैसा ही इसका पूरा का पूरा लुक मुझे लग रहा था महसूस हो रहा था जैसे आप फाउंडेशन लगा रहे हैं थोड़ा लिक्विडी फॉर्म में था और अच्छी तरह से ये फिंगर से ब्लेंड हो गया है तो इसे बहुत ही स्थिरता से ब्लेंड करना है अच्छी तरह से ऑफजब हो जाए स्किन में बिल्कुल पता ही नहीं चल रहा था कि कु प्रिज मिलता है दोस्तों तो कॉमपेक में आई एरिया पर जहां-जहां मुझे थोड़ा सा डाक दिखता है कि यहां पर डाक एरिया दिख लग रहा है वहां अच्छी तरह से में यूज करूंगी इसके बाद मैं ब्लू हैवन का ये पैलेट यूज कर रही हूं जिस कलर के दिखे और आसपास के एरिया में जो है वह ब्लू कलर दिखे तो आप देखे बहुत ही स्थिर्दा से हलके हाथों से हमें इससे ब्लेंड करना होगा घबराना नहीं है अगर आपको लगे कि कहीं भी ज्यादा या कम हो रहा है तो आप इसे हलके से कपड़े से पोच सकते हैं इससे मैं कॉंटोर कर रही हूँ और हलाकि मुझे कॉंटोर करने के बाद लगा कि मुझे लाइट कलर ही लेना चाहिए था थोड़ा सा मैं इसे चिन एरिया पर लगा रही हूँ क्योंकि जब हम स्माइल करते हैं तो चिन पर बहुत अच्छा सा एफेक्ट पड़ता है वो मै ले लिप्स क्रीज हो जाए थोड़ी सी हलकी सी मसाज दे रही हूँ दो मिनिट की उसके बाद में अभी पैलेट का ही गोल्डन कलर हाइलाइटर के लिए लगा रही हूँ लेकिन मैं बाद में अपना पैलेट बेट इन वाइल का जो है फेवरेट पैलेट उसे यूज तरह के साथ लाइट वेट जूल्री को बहुत ही प्यारी लगती है विलकुल मैक्च कर रही है तो अगर आपको डे किसी पार्टी में जाना हो तो आप इस तरह की जूलरी बेंस क्यों आप मंगल सूतर भी भी पहन सकते हैं जो भी आपको अच्छा लगें आप में बाडी ल पहन लेती हूँ, उसके बाद आप लोगों से मिलती हूँ मैं चींग बिंदी में छोटी सी साथ यूज़ कर रही हूँ दोस्तों और अच्छा खासा लुक आया है प्यारा सा डे लुक है अब मैं वेट इन वाइल्ड का जो है हाईलाइटर यूज़ कर रही हूँ आईब्राउस के नीचे थोड़ा सा नोज एरिया में और दोस्तों मैं अपने आईब्राउस पर कोई भी मैंने कलर वगरा फिल नहीं किया है लेकिन मैं ग्लीसरिन से इन्हें सेट करूँगी क्योंकि अगर आपको लाइट रखना है तो आप बिल्कुल ग्लीसरिन से उसे सेट कर सकते हैं ये भी एक ट्रिक है हलका सा ग्लीसरिन लेना है और उसे पूरे आईब्राउस पर फेर देना है इससे बिल्कुल सेट रहेंगे आपकी इधर उदर बिल्कुल नहीं होंगी हलका सा मैं मस्कारा यूज कर रही हूँ और बहुत ही प्यारा सा लुक क्रियेट हुआ है ये मेरी मेवलीन न्यूयॉयॉक की लिबिस्टिक है जो मेरा बहुत ही फेवरेट शेड है इसमें कोई भी मुझे लिप लाइनर लगाने की ज़रूरत नहीं होती है बिल्कुल बहुत ही प्यारा सा कलर है दोस्तों तो ये ओवराल मेरा लुक है आप लोग देख सकते हैं और हैवी जूलरी वाला लुक भी मैं दिखा देती हूँ तो दोस्तों मैंने हैवी जूलरी लाइट जूलरी हर तरह की जूलरी के साथ आपको ये मेकप लुक करके दिखाया है आप लोग प्लीज कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपनों को ये कैसा लगा और बहुत ही अफोर्डेबल है ये मेकप बिल्कुल भी इसकिन में कोई हाउम नहीं होगा बहुत ओवर नहीं लग रहा है कहीं से भी ना तो पाउडर लग रहा है ना ही क्रिम लग रही है और बहुत ही अच्छा हुआ है और हमें कोई प्राइमर की जरूरत नहीं है क्योंकि जो जेल होते हैं चाहे वो अलव एक्वा जेल हो या कुकुम्बर जेल हो ये भी प्राइमर की रूप में हम इस्तमाल कर सकते हैं हमारी skin अच्छी तरह से चिकनी हो जाती है तो make up जादा तेर तक टिकता है और over नहीं लगता है प्लीज कमेंट करके ज़रूर बताईएगा कि ये वीडियो आपनों के कितने useful रही और कैसा लगा मेरा वीडियो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए चेक केर टाटा बाई बाई अपना खयाल रखिएगा दोस्तों और घर में रहिएगा सुरक्षित रहिएगा कि लाटा बाटा बाटाएगा